सो दोस्तों नमस्कार माइने मिट भूपरिण सर्मा मोडी बिजिन स्पीकर एंड बिजिनस कुछ स्वागत करता हूं आपका अपने ऑफिसियल यूटूब चैल भोमा बिजिनस में इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से सबको पता है मेरे यूटूब चैनल पे सिर्फ आर्निंग आने यह जा रहा हूं कि यहां पर आप विष्ट मटेरियल से यानि बेकार सामान से आप यहां पर नए सामान जैसा दाम आराम से आप कमाई कर सकती हो जैसा मैं बता दू प्रजेंट टैम में पैसा कमाना एक क्रेस चला है लोग बहुत ज्यादा मात्रा में पैसा कमा रहे है और इंडिया में present time में एक business का भी crazy चल ला है हर कोई आदमी इस समय जॉब से quit करके जिसके पास भी 5-7 लाख रुपे saving हो जाती है और तुरंद जॉब से quit करके कोई छोटा सा छोटा business जरूर डाल लेता है अब इस situation में अगर आप भी क्यों पीछे रहो आप भी कोई छोटा सा बिजनेस डालो और पैसे कमाओ तो यहां का बात करें जैसा कि छोटा सा कोई mobile खरिता है और जैसे दुकान के नीचे उतरता है उसकी कीमत 30% डाउन हो जाती है या फिर कोई fashion यानि कोई कपड़ा मार्केट में आता है new designs का आता है और उसका जैसे design खतम होता है उसका लग अब 50% तक दिखाई देने का मतलब ही होता है क्योंकि वहाँ पर वो जो जो कपड़ा present time में available है जो सामान present time में available है उसका क्रेस खतम हो चुका है या तो वो inspire हो चुका है यानि कि inspire कुछी समय उसका बचा है या फिर वो चीज जो है उसका fashion जा चुका है उसका क्रेस खतम हो है जिसकी वजह से वहाँ पर 50-60% सेल लगी हुई है या फिर वो inspire के जस्ट नश्दीक है दो से तीन महिना inspire बचा है जिसकी वजह से वह चाहता है जल्दी से जल्दी यह सेल हो जाए हमारा जितना भी यहाँ पर पैसा लगा है तो इस situation में वहाँ पर यह सारा सामान इतनी छ सागत लगेगा क्या क्या इससे आप बना सकते हो कैसे आप सेल करोगे और किस तरीके से मार्केटिंग करोगे पूरी जानकारी आपको दूंगा तो पूरते हैं वीडियो वास करना ताकि एक भी points मिशना हो तो सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं raw material की जब कोई सब भी पैसा आपको आपका लगता है मसीनरी खरीदने में और कुछ बिजनसे से हैं जहाँ पर ज्यादा तर पैसा raw material के लिए raw material में लगता है तो अगर मैं बात करूं जो है कपड़ा manufacturing के बारे में यानि अगर आप कपड़े का business start करते हैं तो यहाँ पर ज्यादा तर पैसा आपका raw material में लग जाता है बट जो मैं बिजनस बताने जा रहा हूं यहाँ पर आपका पैसा जो है ना के बराबर लगेगा raw material में क्योंकि इसे हम कपड़े का recycling business के अंतरगत आता है recycling business क्या हो जाता है जो कपड़े पुराने हो जाते हैं यह उनका क्रेश चला जाता है out of fashion हो जाते ह हैं उन कपड़ों से आप business कर सकते हैं उन कपड़ों से आप क्या क्या बिजनस कर सकते हो उन्हें recycling कर सकते हो यानि कि उनमें क्या करना है आपको उन कपड़ों से आप जैसे की कोई जूता है और वह जूता क्या होता है जो है इस पार हो गया या उसका क्रेश खतम हो गया फिर जो भी पुराने आपके कपड़े आ जाते हैं आपने देखाऊगा मार्केट में दरी कपड़े की दरी मिलती है और उन जो क्रेज कपड़ों का क्रेज चला जाता है या फिर जो बेकार कपड़े होते हैं उनका यूज आप जो है दरी बनाने में कर सकते हो इनके दरी बना सकते हो उसे बना करके मार्केट में दे सकते हो जिससे कि वहां से भी आप प्रॉफिट अच्छा खासा ले सकते हो जैसे कि माल लेते हैं अगर जिन्स का क्रेश चला जाता है तो इससे आप फ्लेवर फॉट बना सकते हो जिससे कि यहां से भी आप भारी प्रॉफिट आनका सकत तकिये के लिहाब बना सकते हो इस चीजों को बना करके उसमें थोड़ी सी डिजाइनिंग करके फिर उसे मार्केट में फिर से सप्लाई कर सकते हो और वहां से आपका भारी प्राफिट आ जाता है धारी प्राफिट होने के चांसे बढ़ जाते हैं इनसे आप परदे बना करके के भी भारी profit earn करते हूं तो आप इन से जितने भी सारे प्रोडेक्ट आप मैंने बताएं हैं या फिर जो भी कपड़े का क्रेश पुराना हो जाता है उसमें कुछ आप नया एड कर सकते हो नया एड करके फिर उसे माРकेट में ला सकते हो और नया एड करने के वास मार्केट में लाते हो फिर मार्केट में उसका जो बढ़ जाती है और लोग उसे खरिदतना पसंद करने लगते हैं अब बात करते हैं कि आयसे चीजों को आप किस तरीके से जब आप नया बिजन से स्टार्ट करोगे तो कैसे आप इसकी मार्केटिंग करोगे मार्केटिंग करने के लिए सबसे आसान तरीका ये है कि आप या तो सोसल मेडिया पे जैसे एमाजोन फिलिप कार्ड ऐसे जो मंत्रा या फिर जो है अलीबाबा डॉट कॉम जो भी ऐसे बहुत सारे प्लेटफॉर्म अलडी मार्केट में अवेलबल है इन पर आप इन्हें लिस्ट करो लिस्ट करने के बाद फिर जो है इनके स्टोरेज आप लिमिटेड एरिया में बनाओ यानि कि लगभग 20 किलोमीटर एरिया में ताकि जो है इमाजोन फिलिप कार्ड के जो भी जो डिलोरी वहां से सामान पिक करें और पिक करके जो है जो जो भी ओर्डर कर रहा है उन तक पहुंचा दे पहली चीज़ तो यह आ जाती कि आप इनके द्वारा आप वह बिजनस बना रहे हो जो बिजनस आपने स्टार्ट किया है इसकी भी फ्रंचाइजी लोगों को देना स्टार्ट करो और वहां से लोग जो है उस फ्रंचाइजी के त्वारा आप से जुड़ेंगे और जुड़ने के बाद फिर वही उन लोगों को यह सजेस्ट करो कि आप जो भी आपको मैंने product दिया है, इस product को online ले करके जाओ, online sell करो, जिससे कि वो लोग online sell करेंगे और वहां से भी आपकी marketing बढ़ेगी, आप अपना एक चीज तो जरूर ध्यान रखेगा, brand, logo, GST, number, ये सारी चीज़ें आपके पास होना बहुत important है, ये सारी चीज़ें आप ले क cycling business को कैसे आपको करना है, और फिर से market में अपना brand बना करके distribution होना है, तो मिलता और वीडियो में तब तक के लिए आजत, नमस्कार.